नमस्कार, मैं इरशाद अली और आप देख रहे हैं UP76NEWS, खबर फर्रुखाबाद की दुनिया तक। पुलिस के दबाव में सपा की किसान यात्रा निरस्त। सपा के पूर्व घोषित कार्यक्रम में लगा ग्रहण, सफाइयों और पुलिस में तीखी नोकझोंक। तो दोस्तों, खबर जानने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इस खबर को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और देखते रहें UP76NEWS। समाजवादी पार्टी की पूर्व घोषित कार्यक्रम में खाकी का ग्रहण लग गया, भारी पुलिस बल एकत्रित हो गया, या यूं कहिए कि सपा कार्यालय के आसपास का क्षेत्र छावनी में तब्दील हो गया। जिला प्रशासन ने बगैर अनुमति निकाली जा रही किसान यात्रा को रोकने के लिए पुलिस प्रशासन पुलिस की सख्ती के चलते सपाई किसान यात्रा निकालने में विफल रहे, लेकिन उन्होंने पार्टी कार्यालय से लोहिया प्रतिमा तक यात्रा निकाली और प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। सपा के जिला कार्यक्रम आवास विकास की सपा किसान यात्रा फतेहगढ़ अंबेडकर प्रतिमा तक निकलने की पूर्व में घोषणा कर चुकी थी। भनक लगते ही सीओ राजवीर सिंह व शहर कोतवाल वेद प्रकाश पांडे आदि भारी पुलिस बल के साथ आवास विकास सुबह से ही आ गए। चप्पे चप्पे पर पुलिस लगा दी। दमकल की गाड़ी के साथ ही दो खाली रोडवेज भी खड़ी की गई, जिसके बाद सपा नेता सचिन सिंह यादव, डॉक्टर जितेंद्र सिंह यादव, सयुस के पूर्व जिलाध्यक्ष जितेंद्र यादव, पूर्व अल्पसंख्यक मोर्चा के प्रदेश सचिव तोषित प्रदीप सिंह, सपा नेता महेंद्र सिंह कटियार, जीतू यादव, राघव दत्त मिश्रा, शशांक सक्सेना आदि पार्टी कार्यालय पहुंचे। पुलिस बल के चलते एक मात्र एक दर्जन सपाई ही पार्टी कार्यालय पहुंचे, जिन्होंने पहले रणनीति बनाई, लेकिन संख्या बल कम देख और पुलिस ज्यादा देख किसान यात्रा निरस्त कर दी। पुलिस की कड़ी सुरक्षा के बीच डेढ़ दर्जन सपाई लोहिया प्रतिमा पर पुलिस और सरकार के खिलाफ नारेबाजी करते हुए पहुंचे और प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। सपा नेता सचिन यादव व डॉक्टर जितेंद्र यादव की पुलिस से नोकझोंक भी हुई। इसके बाद उन्होंने ज्ञापन सौंपा। सचिन यादव ने कहा कि किसान विरोधी कानून सरकार वापस ले, सरकार किसानों की मांगों को तत्काल माने। डॉक्टर जितेंद्र सिंह यादव ने कहा कि यूपी का किसान सबसे ज्यादा दुखी है, सपा उनके साथ है। इस दौरान सपा के पूर्व विधायक व सांसद जिलाध्यक्ष नदीम अहमद फारूकी आदि नेता नजर नहीं आए। घरों में सपाइयों को नजरबंद करने का प्रयास किया गया। बिना अनुमति के समाजवादी पार्टी की किसान यात्रा को रोका है। इसको लेकर जिले में कई समाजवादी पार्टी के नेताओं के घर में नजरबंद किया गया है। पूर्व जिला महासचिव मनदीप यादव के आवास पर भी पुलिस तैनात की गई। तो दोस्तों, जुड़े रहिए हमारे साथ ऐसी खबर पाने के लिए। और एक बार मैं फिर आपसे कहना चाहूंगा कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इस खबर को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।